असलाम अलेकुम वीवर्स कैसे है आप सब आज मैं लाई हूँ फीश फ्राइप की रेसीपी तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसीपी स्टार्ट करने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब और मेरे वीडि़ियो को लाइक करना ना भूलिए तो चलिए देखते हमें रेसिपी के लिए किन चीजों की जरुरत पड़ेगी एक टी स्पून हल्दी पाउडर दो टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर नमक अपने स्वाद के अनुसार लीजिए दो टेबल स्पून बेशन वन टी स्पून अद्रकलसन का पेस्ट इसमें थोड़ी हरी मिर्च भी है वन टेबल स्पून विनेगर मस्चली को साफ करके रखा है मैंने अच्छे से दो के रखा है प्राई करने के लिए ओईल हाफ कप ओईल है ये पहले हम मसालों को मिक्स कर लेंगे सूखे मसाले बेसन अद्रकलसन का पेस्ट विनेगर इन सब को हमें अच्छे से मिक्स करना है पहले इसे मिला लिजिए पेस में थोड़ा-थोड़ा करके पानी ये पानी एक साथ नहीं डालना थोड़ा थोड़ा करके डालना नहीं तो आपका मसाला पतला हो जाएगा मैंने दो बार करके डाला है थोड़ा थोड़ा देखिए मेरा मसाला कितने अच्छे से मिक्स हो चुका है अभी रेडी है अभी से हम फिश के उपर लगा लेंगे इसे फिश के उपर अच्छे तरीके से लगा लीजिए इसके कट्स के अंदर भी अच्छे से मसाला लगा लीजिए मसाला जब लग जाए अच्छे तरीके से तो इसे कम से कम आदे घंटे के लिए आप रख दीजिए ताके फिश के अंदर मसाले अच्छे से चले जाए अब यहां पर हमने तेल को गरम कर लिया है अब इसे इसमें हम फिश दालते हैं फ्लेम को हमने मीडियम टू लो फ्लेम रखा है इसे हाई फ्लेम पे मत पकाना नहीं तो मचली जल जाएगी मसाले अच्छे से लगा के इसे और फ्राइ कीजिए इसे कम से कम एक साइट चार से पांच मिनिट तक फ्राइ कीजिए जब तक इसे हाथ मत लगाई है यह तो मचली तूड जाएगी देखिए एक तरफ से यह अच्छे से पक चुका है अब इसे हम पलट लेते हैं आहिस्ते से करके इसे पलट लीजिए देखिए कितने अच्छे कलर आ गया इसके उपर अब इसी तरह इसे हम मेडियम टू लो फ्लेम पे दूसरी तरफ से भी तीन से चार मिनट पका लेंगे देखिए दूसरी तरफ से भी यह बहुत अच्छे तरीके से पक चुका है बस अब हम फ्लेम को करते हैं बन और इसे डिश आउट करते हैं देखिए कितने अच्छे तरीके से हमारी रेसिपी तयार हो चुकी है प्लीज आप लोग इसे ट्राइ जरूर कीजिएगा और मुझे कमेंड में जरूर बताइएगा कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी अल्ला हफीज